आज हमें एसे प्लेस पे, जहाँ पे दिवादी के दियों का बहुत ही प्यारा सा कलेक्शन आपको देखने मिलने वाला है। दियों के साथ साथ इनके पास में और भी बहुत सारी चीजे हैं, वो भी आज हम आपको शो करने वाले हैं। पहले तो विजिट करते इस प्लेस को. So friends, आज हम हमें मुंबई में की ऐसी प्लेस पे, जहाँ पे आपको टेराकॉटा से बने हुए दिये, और टेराकॉटा से बने हुई बहुत सारी चीज़े देखने मिलेगी. यहाँ पे एक ही शॉप नहीं है, यहाँ पे बहुत सारी शॉप आपको देखने को मिलेगी. यह प्लेस है चेम्बू स्टेशन के नस्दिक की. अगर आप लोगों को जाना है तो चेम्बू रेलिवे स्टेशन पे उतरने के बाद में, आप वॉकेबल डिस्टन्स है, वहाँ पे जाके यह सब चीज़े बाई कर सकते हो. यह वाली दुकाने रोड साइड किये, यह सिर्फ एक ही मैने के लिए लगती है, जब दिवाली पास में आती है. वैसे तो यहाँ पे बहुत सारी शॉप से, और हर एक शॉप की कुछ इंडूजॉलिटी है, वो भी आज हम आपको शो करेंगे, चलिए तो स्टार्ट करते हैं पहले शॉप से. तो यह देखें फ्रेंड्स, यह हैं हमारी पहली शॉप, जहाँ पे आपको बहुत सारा कलेक्शन देखने के मलेगा, दियो का, उसे की साथ में और भी बहुत सारी चीज़ी है, टेरो का डग्गी, वो भी हम आपको इंडूजॉली शो करते हैं. मिट्टी से बने हुए कलर फुल में टावर पॉर्ट्स भी मिल जाते हैं, जो कि आप देख सकते हूँ. चलिए तो विजिट करते हैं दूसरे शॉप को. इस शॉप में आपको मिट्टी से बने हुए फॉंटेन भी मिल जाते हैं, जो कि आप देख सकते हो, इन लोगा ने उसे कलर भी किया है, आप देख सकते हो. मिट्टी के हाथी, जिनको की कलर किया हुआ है, वो भी इनके पास में मिल जाते हैं. ये देखिए भाई साब ने हमें हाथी उठा के दिखाया हाथ में इनके पास में डिफरेंट डिजाइन्स के दिये भी मिल जाते हैं ये देखिए अगर किसी को कलर किये हुए नहीं चाहिए मिट्टी के बने हुए सिंपल से दिये चाहिए तो वो भी मिल जाते हैं इनके पास में दियों के साथ साथ इनके पास में भगवान के मूर्तिया भी मिल जाती है जो कि इस दिवाली में आप आपके मंदीर में रख सकते हो किसी को अगर बड़े दिये रखने के लिए टेबल वगरशे ये टेरा कॉटा सा बना हुआ वो भी इनके पास में मिल जाता है इसी के साइड में आप देख सकते हो कि और एक दियों की शौप है जहाँ पे भी आपको दियों का बहुती प्यारा सा कलेक्शन दिखेगा इसलिए तो हम आगे बढ़ते और देखते हैं नई शौप को जहाँ पे आपको और क्या देखने मिलेगा वो देखते हैं यहाँ पे आप देख सकते हो कि प्रिवेस शौप से हमें कुछ डिफरेंट देखने मिल रहा है कलरफूल में टेरा कोटा का बहुती प्यारा सा कलेक्शन है इनके पास में यह देखिए टेरा कोटा से बनी हुई बच्चों के लिए भी कुछ चीजे दिख रही है यह देखिए दिखने में बहुती प्यारी दिख रही है यह इस दिवाली में अगर आपको टेरा कोटा से बनावा लैम्प अगर लगाना है इससे बढ़िया तो लैम्प कोई होई नहीं सकता है यह देखिए इसी के अपोजिट में और एक शॉप है चलिए तो उसे भी विजिट करते इनके पास में भी आपको दियो का बहुती प्यारा सा कलेक्शन देखने को मिलता है और भी बहुत सारी डिजाइन से इनके पास में अगर आपको सिंपल चाहे तो वो भी मिल जाते है यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक दीदी बैठी है जो कि यह सब सामान सेल करने के लिए बैठी है यह देखे यहाँ पर भी कुछ डिफरेंट हमें देखने को मिल रहा है अगर आपको इनके आपका कलेक्शन पसंद आता है तो आप इनके आप से बाई कर सकते हो दीदी के शॉप के बाजु में और एक शॉप है यहाँ पर भी आपको बहुत ही प्यारा था कलेक्शन देखने को मिलेगा दियों का जैसे ही हम इस शॉप से आगे बढ़ते है तो हमें देखने मिलता है कि और भी बहुत सारी शॉप से वहाँ पर इस शॉप में भी आपको बहुत सारा कलेक्शन देखने को मिलेगा टेरागाटा से बनी हुई बहुत सारी नई नई चीज़ों का ये देख सकते हो बुद्ध भगवान की इतनी प्यारी सी मूर्ती आज तक मैंने नई देखी और भी बहुत सारी चीज़े इनके पास में जो कि आपको देखने को मिलेगी टेरागाटा से बनी हुए बड़े हाती का कलेक्शन है इनके पास में जो कि दिखने में बहुती प्यारा दिख रहा है क्योंकि इनका जो कलर कॉंबिनेशन है वो बहुती प्यारे से कलर से इसमें भरे हुए यहाँ पर अगर आप एक बार आज आते हो ते टेरोगोड़ से बने हुई या दिवाली में आपके घर को डेकोरेट करने के लिए जो भी चीज़े सब भी आपको इन शॉप्स में मिल जाएगी मुझे लगता है फ्रेंड्स की एक बार आपने इन शॉप्स को विजिट करना चीए ये वीडियो बना के हमने ये जो गरिब लोग है इनकी मदद करने की कोशिश किये अगर आपको भी ऐसी लगता है तो आप भी उनके शॉप्स को विजिट करके वहाँ से कुछ न कुछ महार रहते और उनको पता नहीं है तो उनके लिए आज स्पेशल ये वीडियो बनाए जिससे कि आप लोगों को भी पता चले कि चेंबूर के इस एरिया में आपको टेरा कोटा का बहुती प्यारासा कलेक्शन दीखने को मिलेगा इस दिवाली में क्योंकि ये सिब दिवाली में रहते तो उपर में जो सरकल दिये उस पे क्लिक किजिए और फिशेसिंद प्लांट्स चैनल को सब्सक्राइब किजिए